Hello students, so last class हमने Henry's लॉ और उससे पहले की कुछ टॉपिक को कवर किया था। थोड़ा सा Henry's लॉ को रिकैप करते हैं और फिर हम लोग चलते हैं सॉलिड लिक्विड सॉल्यूशन की तरफ। ओके, सो Henry's लॉ क्या था, जैसा कि मैंने पढ़ाया आपको लास्ट क्लास कि जब हम लिक्विड के ऊपर किसी गैस का प्रेशर इंक्रीज कर देते हैं तो उसमें उस गैस का सॉल्युबिलिटी बढ़ जाता है, जो कि इस पिक्चर से क्लियरली विजिबल है। यहाँ पर जब जैसे ही हम प्रेशर बढ़ाते हैं इस गैस का इसके अंदर सॉल्यू-, सॉल्युबिलिटी बढ़ जाता है और ये ज़्यादा सॉल्युबल हो जाता है एंड हेंस इसका कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज हो जाता है। तो सिंपल इसका आउटकम ये है कि partial pressure of the gas is directly proportional to the concentration. Partial pressure आप बढ़ाओगे तो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता जाएगा। बस इसी चीज़ को Henry's लॉ में लिख दिया गया है, कुछ भी स्पेशल नहीं है, याद रखना होगा आपको। अब यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन को रिप्रेजेंट किया जाता है मोल फ्रैक्शन से। यूनिट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन में मैंने बहुत कुछ पढ़ाया आप लोगों को, molarity, molality, mole fraction, percentage mass, percentage volume, ठीक है। तो उसमें से एक यूनिट क्या था हमारा, मोल फ्रैक्शन। तो काफ़ी इजी पार्ट है, इसको हम लोग लेते हैं। Okay, so partial pressure of gas in vapour phase is proportional to the mole fraction of the gas in the solution. Proportional का साइन जब भी हम हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है। प्रोपोर्शनल की जगह इक्वल टू बिठाओ तो एक कांस्टेंट आया। इस कांस्टेंट को हम लोग Henry's लॉ कांस्टेंट कहते हैं और इसे के एच से रिप्रेजेंट किया जाता है। ये Henry's लॉ कांस्टेंट जो है ये नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करता है और टेम्परेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करता है। Is it clear? Okay, so mole fraction आपको याद होगा। मोल फ्रैक्शन का मतलब अगर भूल गए हो तो मैं बता दूं। अगर मान लो दो इंग्रेडिएंट है ए और बी और मोल फ्रैक्शन ऑफ ए निकालना है तो ये होता है number of mole of A divided by total number of mole. Similarly mole fraction of B is equal to N B by N A plus N B. तो सपोज करो अगर यहाँ एक गैस है सी ओ टू जिसको हम डिज़ोल्व कर रहे हैं वाटर में, तो हमारा मोल फ्रैक्शन ऑफ गैस यहाँ पे बोला है तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सी ओ टू निकालना होगा, वो होगा number of mole of C O two by total number of mole. Okay, इसे हम और डिटेल में समझेंगे जब हम न्यूमेरिकल करेंगे। तो अगर ग्राफ बनाने बोले Henry's लॉ का mole fraction versus partial pressure में, तो आप देख रहे हो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और कभी भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का जो ग्राफ होता है वो स्ट्रेट लाइन होता है। ओके, तो ये एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ होगा।
नेक्स्ट अगर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट बातें कर ले के एच के बारे में, Henry's लॉ कांस्टेंट के बारे में, तो ये Henry's लॉ कांस्टेंट जो होता है, अभी अभी जैसे मैंने कहा कि ये नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करता है और साथ ही साथ टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। दूसरी बात यहाँ देख लो, नेचर और टेम्परेचर के बारे में बोला है। दूसरी बात, के एच का वैल्यू अगर ज़्यादा होगा तो वो गैस ज़्यादा सॉल्यूबल होगा या कम सॉल्यूबल होगा, ये आप Henry's लॉ का एक्सप्रेशन देख के खुद बता सकते हो। कैसे बता सकते हो? हमारा क्या आया था, P is equal to K H into mole fraction. तो अगर मैं K H is equal to बोलूँ तो ये आ जाएगा P by x. और अगर मैं प्रेशर को कांस्टेंट ले लूँ, फॉर एग्जांपल मान लो एक डिफरेंट गैस के लिए P का वैल्यू कांस्टेंट ले लूँ, तो मैं बोल सकता हूँ के एच जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू एक्स होता है। मतलब अगर के एच का वैल्यू बढ़ेगा तो एक्स का वैल्यू घटेगा। एक्स मतलब वो गैस का कॉन्सेंट्रेशन इन लिक्विड। तो कॉन्सेंट्रेशन गैस का डिक्रीज होने का मतलब वो गैस कम सॉल्यूबल हो जाएगा। Is it clear? तो यही बात यहाँ लिखा हुआ है, higher the value of K H the lower is its solubility. तो बस रटना नहीं है, हमें समझ लिया हमने K H is inversely proportional to X हो जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे एक प्रैक्टिकल एग्जांपल दिया है कि K H value for both nitrogen and oxygen increases with increase in temperature, ठीक है, indicating that solubility of gas increases with decrease in temperature. ये तो ऑब्वियस सा बात है ना। हमने क्या पढ़ा था कि अगर आप टेम्परेचर को बढ़ाओगे, इससे पहले हम लोग पढ़े हैं factor affecting solubility of gas in liquid, तो टेम्परेचर को बढ़ाने से गैस जो लिक्विड में सॉल्यूबल होता है उसका सॉल्यूबिलिटी घट जाता है। इसका एग्जाम्पल आप कैसे कर सकते हो, मान लो आपके घर पे कोल्ड ड्रिंक है, तो कोल्ड ड्रिंक को अच्छा रखने के लिए आप क्या करते हो, उसे फ्रिज में रखते हो या उसे उबालते हो? ऑब्वियसली आप उसे फ्रिज में रखते हो। फ्रिज में क्यों रखते हो? क्योंकि उसके अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो उसमें अच्छी तरीके से डिज़ोल्व होके रहे। अगर आप उसे बाहर निकाल के बॉयल करने लगोगे तो सारा कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा, और अगर कोल्ड ड्रिंक से फिज बाहर निकल जाता है तो फिर उसके बाद उसका कोई टेस्ट नहीं आता। ओके, तो यही बातें हैं। यहाँ पर लिचर्टलियस प्रिंसिपल से इसे एक्सप्लेन किया हुआ है। लिचर्टलियस प्रिंसिपल आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। नेक्स्ट आ जाओ, लिमिटेशन ऑफ Henry's लॉ क्या है। ये मैंने बताया था कि ये ये लॉ जो है एप्लीकेबल होता है only for the ideal gases, और कोई भी गैस आइडियल बिहेवियर कब शो करता है, ये हमने class 11 में पढ़ा था। कोई भी गैस आइडियल बिहेवियर कब शो करता है, जब वहाँ पर टेम्परेचर काफ़ी हाई हो और प्रेशर काफ़ी लो हो, तो ये भी उसी कंडीशन पे काम करता है।
दूसरी बात, ये एसोसिएशन और डिसोसिएशन अगर हो तो ये काम नहीं करता है। एसोसिएशन और डिसोसिएशन भी मैंने समझाया था। अगर कोई गैस किसी लिक्विड में जाके एसोसिएट हो जाता है, हाइड्रोजन बॉन्ड बना ले, डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन कर ले, ठीक है, गैस बाहर ऐसे था, मैंने यहाँ एग्जांपल भी दिया था आप लोगों को कि बाहर गैस जो है इस फॉर्म में है, ए है, और लिक्विड के अंदर जाने के बाद वो आपस में या फिर वाटर के साथ बॉन्ड बना ले रहा है, तो इसे हम कहते हैं केस ऑफ एसोसिएशन। और मान लो बाहर वो बॉन्डेड था और लिक्विड के अंदर जाने के बाद वो टूट गया, अलग-अलग हो गया, तो इसको हम लोग कहते हैं केस ऑफ डिसोसिएशन। इस केस में, ऐसे कंडीशन में हम Henry's लॉ को यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। और लास्ट पॉइंट तो ऑब्वियस सा बात है, अगर मान लो किसी गैस को किसी लिक्विड में मैं डिसॉल्व कर रहा हूँ और वो अंदर जाके उससे रिएक्ट कर जाए तो, तो ये उसका प्रेशर वगैरह हम लोग नहीं समझ, समझ पाएंगे ना। तो नॉन रिएक्टिव होना चाहिए, गैस जो है वो लिक्विड के साथ नॉन रिएक्टिव होना चाहिए, तभी जाके Henry's लॉ एप्लीकेबल है, वो ये पॉइंट लिखा हुआ है। नेक्स्ट हम लोग जो नहीं पढ़े थे लास्ट क्लास, वो यहाँ से स्टार्ट होगा, use of Henry's law. Henry's law को कहाँ यूज़ किया जा सकता है? Henry's लॉ बहुत प्रैक्टिकली यूज़ होता है, जैसे कि इंडस्ट्री में। इंडस्ट्री में कोल्ड ड्रिंक इंडस्ट्री जितना हुआ, सॉफ्ट ड्रिंक जिसमें भी सोडा वाटर का ज़रूरत होता है, सोडा वाटर मतलब वाटर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड फिक्स करना का, वहाँ पर ये यूज़ होता है, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है, to increase the solubility of carbon dioxide in cold drink, soda water, beer, ठीक है, वगैरह वगैरह में हम लोग कभी भी बोतल को जो होता है ना हाई प्रेशर अप्लाई करके उसको सील कर दिया जाता है और उसके साथ ही साथ उसे कोल्ड प्लेस पे रखा जाता है, उसे हॉट प्लेस पे नहीं रखा जाता है। तो ये हाई प्रेशर पे क्यों रखे और कोल्ड प्लेस पे क्यों रखे, कहाँ से पता चला हमें? वो हमें पता चला Henry's लॉ से। दूसरी बात, अ, अगर हम लोग का ब्लड वेसल, ब्लड में जो ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होता है और टिश्यू तक पहुंचता है, मतलब पूरा शरीर के अंदर ऑक्सीजन का सप्लाई कैसे होता है, ये भी हम Henry's लॉ से समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे समझ सकते हैं, देखो यहाँ पर, due to high partial pressure of oxygen gas entering into lungs, हमारे लंग्स में जो ऑक्सीजन पहुंच रहा है वो लंग्स में उसका पार्शियल प्रेशर हाई है, जिसके वजह से ये आराम से जाके हीमोग्लोबिन के साथ मिक्स हो जाता है और बनाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन। क्या हुआ, चलो मेरा डायग्राम इतना अच्छा नहीं है पर कोशिश करते हैं। सपोज करो ये आपका लंग्स है, तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन अंदर की तरफ जा रहा है, यहाँ पर इसका प्रेशर हाई है और अंदर इसका प्रेशर लो है लंग्स में। तो ये ऑक्सीजन आराम से पहुँचा। यहाँ आपका ब्लड का हीमोग्लोबिन वेसल्स है जिसमें ब्लड फ्लो हो रहा है और इसमें हीमोग्लोबिन है, तो ये ऑक्सीजन आराम से इसके साथ डिज़ोल्व हो जाएगा। क्यों डिज़ोल्व हो जाएगा भाई? तो हमें पता है Henry's लॉ क्या कहता है कि अगर प्रेशर ज़्यादा होगा तो सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होगा, P is proportional to X, इसीलिए डिज़ोल्व हो जाएगा। अब डिज़ोल्व होके ये हमारे ब्लड में फ़्लो करना, हमारे बॉडी में फ़्लो करना शुरू कर देगा। और यहाँ पे सपोज करो कोई सेल है, कोई टिश्यू है, इस टिश्यू में पार्शियल प्रेशर इसका और भी कम होगा, ठीक है। या फिर अगर मैं बोलूँ कि वहाँ से ऑक्सीजन लेके आ रहा है, तो ये हम लोग बोल सकते हैं the partial pressure of oxygen gas is low in tissue. यहाँ पे पार्शियल प्रेशर इसका कम है, तो ऑक्सीजन यहाँ से क्या होगा, आराम से रिलीज होके यहाँ पहुँच जाएगा और यहाँ ऑक्सीजन सप्लाई हो गया। क्लियर? लास्ट इसका एक एप्लीकेशन हम लोग बोल सकते हैं सी डाइवर्स के ऊपर। सी डाइवर्स मतलब समुद्र में वो ऑक्सीजन का सिलेंडर लेके जो लोग नीचे डाइव करने उतरते हैं, उस ऑक्सीजन के सिलेंडर में लोग सोचते होंगे हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन होता है, जबकि पहले उसमें टू परसेंट ऑक्सीजन और नाइन्टी एट परसेंट हीलियम रहता था। नाउ अडेज, नाउ अडेज इसमें eleven point seven percent helium, fifty six point two percent nitrogen और thirty two point one percent oxygen होता है। क्या होगा अगर हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन कोई सिलेंडर में भर के उसको लेके सी डाइव करे, बहुत समुद्र के नीचे जाए, तो क्या होगा? ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ, मैं इसे क्लास में पूछूँगा। क्यों नहीं हम लोग लेते हैं hundred percent oxygen? Hundred percent oxygen लेने से एक बीमारी होता है जिसकी वजह से कैपिलरी ब्लॉक हो सकता है। ये आप मुझे समझाना लाइव क्लास में कि कैसे ऑक्सीजन ज़्यादा रहने से प्रॉब्लम हो जाता है, ठीक है। तो चलो एक, अ, प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। यहाँ पर बोल रहा है calculate the solubility of C O two in water in terms of mole fraction. मतलब सॉल्युबिलिटी को हमको निकालना है, लेकिन सॉल्युबिलिटी हम समझेंगे in the form of mole fraction. Mole fraction निकालोगे वही उसका सॉल्युबिलिटी होगा। पार्शियल प्रेशर दिया है, देखो पार्शियल प्रेशर है two into ten to the power minus eight bar, unit भी याद रखना है, एटमोसफेयर नहीं बार में दिया है। और टेम्परेचर है two ninety eight kelvin, K H का वैल्यू भी दे दिया है इतना। तो ये तो एकदम बच्चों वाली सवाल हो गए, एकदम बच्चों वाली सवाल है। Henry's लॉ से हमें पता है partial pressure of oxygen, sorry C O two is K H into mole fraction of C O two. K H का वैल्यू पता है, बिठा दो। पार्शियल प्रेशर का वैल्यू पता है, बिठा दो, then you get the answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Calculate the partial pressure of helium gas. ठीक है, क्या पूछा है हमसे? Partial pressure of helium gas over the solution having this much of mole fraction. ये मोल फ्रैक्शन गिवन है in its saturated solution at 273 Kelvin temperature. Temperature given है। सैचुरेटेड सॉल्यूशन वर्ड बोला है। सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब अब इसमें और ज़्यादा सॉल्यूशन नहीं हो सकता है। ठीक है, और ज़्यादा सॉल्यूबल नहीं है हीलियम उस पर्टिकुलर सॉल्यूशन में, सैचुरेट हो गया है पूरा, अब उसमें जरा सा भी डिसॉल्व नहीं हो सकता। और Henry's लॉ कांस्टेंट दे दिया है, के एच का वैल्यू है six point seven one into ten to the power minus six bar. So बहुत ही आसान क्वेश्चन है। के एच पता है और मोल फ्रैक्शन पता है, हमें पी एच पार्शियल प्रेशर निकालना है, पुट कर दो, वैल्यू आ गया। बच्चों जैसे क्वेश्चन है। लास्ट प्रॉब्लम देखते हैं Henry's लॉ से। ये क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ बोल रहा है how many millimoles of C O two gas will dissolved. याद रखो हमसे क्या पूछा है, how many millimoles of C O two gas dissolved, gas will dissolve when C O two gas is passed in 900 M L water. Water का वॉल्यूम है 900 एम एल, ठीक है, टेम्परेचर 298 दिया है। The value of K H is given, the partial pressure of C O two is also given. तो ये क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट क्या करना है, पहले तो ये सोचो। हमसे मोल फ्रैक्शन नहीं पूछा है, हमसे पूछा है मोल्स ऑफ और मिली मोल्स मतलब क्या, मोल्स निकालो, उसको मिली मोल में कन्वर्ट कर ही सकते हो आप, ठीक है। तो मोल्स ऑफ सी ओ टू निकालने बोला है, और मोल्स निकालने से पहले आपको पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा मोल फ्रैक्शन, ठीक है। तो यहाँ पे Henry's लॉ लगाओ। Henry's लॉ बोलता है partial pressure of C O two is equal to K H into mole fraction of C O two. So mole fraction of C O two is equal to हो जाएगा P C O two by K H. तो यहाँ से हमारा आ गया मोल फ्रैक्शन, और mole fraction of C O two is equal to होगा number of mole of C O two by number of mole of C O two plus number of mole of water.
है ना। अब समहाउ अगर मुझे number of mole of water मिल जाए, क्वेश्चन को समझो हमें करना क्या है, समहाउ हमें number of mole of water अगर मिल जाए तो बाकी सब कुछ नोन है, हमें number of mole of CO2 भी मिल जाएगा। So our task is to find out number of mole of water, ठीक है। तो वाटर का नंबर ऑफ मोल कैसे निकालेंगे हम? हमारे यहाँ क्या दिया हुआ है, वाटर का वॉल्यूम दे दिया गया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर मोलारिटी को यूज़ करेंगे, हम यहाँ पर मोलारिटी को यूज़ कर सकते हैं मोल निकालने के लिए, या फिर सिंपली हम वेट निकाल सकते हैं। वेट ऑफ वाटर निकाल लेंगे तो हमारा मोल, मोल्स निकल जाएगा, क्योंकि हमें पता है नंबर ऑफ मोल का फॉर्मूला होता है number of mole of water is equal to weight of water given divided by molecular weight. ये होता है formula of number of mole. तो वेट ऑफ वाटर की जगह हमें दिया है volume of water which is 900 M L, ठीक है। इस क्वेश्चन को थोड़ा एलेबोरेट करके मैं समझा रहा हूँ, सॉल्यूशन गिवन है पर फिर भी ध्यान से देखो। तो यहाँ पर याद रखना एक चीज़ कि डेंसिटी ऑफ वाटर जो होता है, इस क्वेश्चन में गिवन नहीं है, देना चाहिए था। Density of water is equal to होता है 1 ग्राम पर एम एल या सी सी, ठीक है, ये हमेशा याद रखना। और इसको हम लोग कैसे रीड कर सकते हैं, इसका मतलब ये भी तो बोल सकते हैं, डेंसिटी का मतलब इसको तोड़ के ऐसे बोल सकते हो कि 1 एम एल ऑफ वाटर का जो वेट होता है वो होता है 1 ग्राम। 1 gram water weight is equal to 1 M L water weight is equal to 1 gram. So हमारे क्वेश्चन में दिया है 900 M L, so nine M L, hundred M L water का वेट कितना हो जाएगा, 900 ग्राम। तो अब हम number of mole of water निकाल सकते हैं। तो वही देखो यहाँ किया हुआ है, number of mole of water के लिए 900 ग्राम हो गया, और मॉलिक्यूलर वेट ऑफ वाटर 18 होता है, ये तो पता ही होगा, ठीक है। Number of mole of water 18 होता है। ओके, ओके, सो अब हमें सिंपली मोल फ्रैक्शन का फॉर्मूला में पुट कर देना है। मोल ऑफ वाटर आ गया 50, Mole fraction of CO2 is equal to number of mole of CO2 by number of mole of CO2 plus number of mole of water. तो हमारा मोल फ्रैक्शन मिल चुका है हमें 3.322 into ten to the power minus five. Number of mole of CO2 को एन पकड़ लो तो ये हो जाएगा एन प्लस फिफ्टी। अब इसको आप सॉल्यूशन कर सकते हो, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन में देख, यहाँ पे देखो सिंप्लिसिटी करने के लिए एक्चुअली क्या होता है कि जो मोल ऑफ यहाँ पे सी ओ टू डिजॉल्व होता है वाटर के कंपैरिजन में बहुत कम होता है, बहुत कम। इस चीज़ को ध्यान से समझो, ठीक है। जो number of mole of C O two होगा, number of mole of C O two जो होगा ये वाटर के कंपैरिजन में बहुत कम होगा। क्योंकि सोचो जब हम लोग एक कोल्ड ड्रिंक पीते हैं तीन सौ एम एल का, तो तीन सौ एम एल में एक वाटर कितना होगा? सपोज करो वाटर वहाँ पे तीन सौ एम एल में दो सौ नब्बे से भी ज़्यादा, दो सौ, टू नाइन्टी नाइन एम एल तो उसमें वाटर ही है, रिमेनिंग वन एम एल से भी कम वहाँ पे सी ओ टू होता है। तो सी ओ टू का नंबर ऑफ मोल बहुत कम होता है, ठीक है। तो मान लो सी ओ टू का नंबर ऑफ मोल आएगा approximately ten to the power minus five और सिक्स ऐसा, या थ्री ऐसा आएगा। तो fifty plus ten to the power minus three को हम अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी नहीं बोल सकते। तो number of mole of C O two इतना कम आएगा कि इसको वाटर के साथ ऐड करोगे तो इसको नेग्लेक्ट कर सकते हो। तो इसीलिए डायरेक्टली एन प्लस फिफ्टी के जगह इसको सिंपली फिफ्टी लिख सकते हैं। वही चीज़ यहाँ देखो किया है, टोटल नंबर ऑफ मोल के जगह सिर्फ फिफ्टी कर दिया है। एंड then यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो आ जाएगा। तो ये आ रहा है इतना सारा mole, ten to the power minus three को अगर गायब करो तो ten to the power minus three की जगह हम लोग मिली वॉट बैठाते हैं, तो ten to the power minus three milli mole. That will be your answer. I hope Henry's law में आप कोई डाउट नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट पोर्शन हम लोग स्टार्ट करते हैं solid liquid solution. Okay, so solid liquid solution जो होता है ये सिंपल सी बात है जो हम लोग डेली लाइफ में यूज़ करते हैं बहुत जगह, वैसा ही एक एग्जांपल है ये। सॉलिड सॉल्यूट की जगह आप सपोज कर लो शुगर है और लिक्विड सॉल्वेंट की जगह आप मान लो वाटर है। सो शुगर वाटर जो सॉल्यूशन होता है वो हमारा एक सिंपल सा एग्जांपल है सॉलिड लिक्विड सॉल्यूशन का, ठीक है।
इसमें सॉल्यूशन में टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होता है? अभी हमने देखा था पिछले पार्ट में कि गैस जब लिक्विड में डिसॉल्व होता है और ये लिक्विड गैस सॉल्यूशन बनता है, इस वक्त हम टेम्परेचर को अगर बढ़ा देते हैं तो गैस उसमें से बाहर निकलने लगता है, सॉल्युबिलिटी घट जाता है। लेकिन जब सॉलिड को हम लोग वाटर में डिसॉल्व करवाते हैं तो अगर हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो वो उतना ही ज़्यादा सॉल्यूबल हो जाता है। ठीक है, हम लोग जब सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं और हम टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं तो वो गैस, वो सॉलिड उतना ही ज़्यादा उसमें डिसॉल्व होता है। आप एग्जाम्पल के तौर पे याद कर सकते हो, हमने पढ़ा था सैचुरेटेड, नाइन टेन में पढ़े होगे तुम लोग, saturated solution, super saturated solution. Saturated solution का एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो एक ग्लास है ये और इसमें वाटर है और इसमें क्यूब्स ऑफ, बड़े बड़े क्यूब होते हैं ना शुगर के, ये क्यूब्स ऑफ शुगर इसमें ऐड कर रहे हो और शुगर ऐड कर रहे हो, उसको स्टेयर कर रहे हो, डिसॉल्व हो रहा है, ऐड कर रहे हो, इसको स्टेयर कर रहे हो अच्छे तरीके से, ठीक है, हिला रहे हो अच्छे से पानी को, सो ये डिसॉल्व होते जा रहा है। हम इस चीज़ को कंटिन्यू करते जा रहे हैं। एक ऐसा टाइम आएगा जब अब क्यूब को डालने के बाद कितना भी स्टर कर लो, कितना भी उसको उसके अंदर मूव कर लो, अब इसके अंदर में कोई भी ये सॉल्यूबल नहीं होगा क्यूब। इसका मतलब जितना सॉल्यूबल हो सकता था उतना हो गया। इस तरह के सॉल्यूशन को हम लोग कहते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब सपोज करो इसे हम हीट करना स्टार्ट करें नीचे से। अगर हम इसे हीट करना स्टार्ट कर देंगे, हीट करने की वजह से क्या होगा, ये जो क्यूब अंदर डाले थे और ये डिसॉल्व नहीं हो रहा था, अब ये इसके अंदर डिसॉल्व होने लगेगा। जितना आप टेम्परेचर बढ़ाओगे फिर से इसका सॉल्युबिलिटी बढ़ने लगेगा। और फिर अगर आप टेम्परेचर बंद करके इसे ठंडा करोगे तो इस सॉल्यूशन के अंदर जो डिसॉल्व शुगर था वो बाहर निकलने लगेगा। तो जो टेम्परेचर बढ़ाने के बाद और ज़्यादा सॉल्यूबल होने लगा, इसे हम लोग सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहते हैं। जब टेम्परेचर इंक्रीज करने के बाद उस पर्टिकुलर टेम्परेचर पे और फिर शुगर डालने से डिसॉल्व नहीं होगा, तो उस टेम्परेचर पे उस सॉल्यूशन को हम सुपर सैचुरेटेड कहेंगे। ठीक है, इसको भी हम ले चैटलियर्स प्रिंसिपल से एक्सप्लेन कर सकते हैं। ले चैटलियर्स प्रिंसिपल पीछा नहीं छोड़ने वाला हमारा।
Le Chatelier's principle जब मैं थोड़ा इक्विलिब्रियम समझाऊँगा, एक्चुअली तुम लोगों को इक्विलिब्रियम, अ, इस चैप्टर में तो है नहीं, इक्विलिब्रियम तो class 11 में पढ़ चुके हो लोग, तो मैं समझा सकता हूँ ले चैटलियर्स प्रिंसिपल से। ले चैटलियर्स प्रिंसिपल अगर नहीं class 11 में पढ़ा है आपने तो मेरा एक वीडियो है ले चैटलियर्स प्रिंसिपल पे, उसको ज़रूर देखो, क्योंकि उसके बिना आप इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट नहीं समझ सकते। इक्विलिब्रियम क्या होता है? जब कोई चीज़ दोनों डायरेक्शन में काम कर रहा है, जब कोई रिएक्शन दोनों डायरेक्शन में हो रहा है। जैसे देखो इस सॉलिड, सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डिसॉल्व करें तो ये सॉल्यूशन बन रहा है, साथ ही साथ कुछ कुछ सॉल्यूट जो है इस सॉल्यूशन से बाहर निकल के सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट बना दे रहा है। एक ऐसा टाइम आता है जब अब ना सॉल्यूशन में डिसॉल्व हो रहा है ना अब सॉल्यूशन वापस, एक्चुअली में दोनों इक्वल हो जाता है। जितना फॉरवर्ड डायरेक्शन में काम हो रहा है उतना ही बैकवर्ड डायरेक्शन में काम होने लगे। ऐसे सिचुएशन को हम लोग कहते हैं इक्विलिब्रियम। इस इक्विलिब्रियम पे जब कोई आप स्ट्रेस अप्लाई करते हो, स्ट्रेस का मतलब आप इसका टेम्परेचर चेंज कर देते हो, आप इसका वॉल्यूम चेंज कर देते हो, आप इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई करते हो, आप इसके ऊपर टेम्परेचर अप्लाई करते हो, कॉन्सेंट्रेशन चेंज करना, ये सब कुछ क्या है, स्ट्रेस है इक्विलिब्रियम पे। जब हम ये स्ट्रेस अप्लाई करते हैं तो ये इक्विलिब्रियम किसी एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाता है, या तो फॉरवर्ड में या बैकवर्ड। ये डिपेंड करता है कि हम जो स्ट्रेस अप्लाई कर रहे हैं ये इक्विलिब्रियम उसको अपोज करने के लिए खुद ब खुद शिफ्ट हो जाएगा। यही है ले चैटलियर्स प्रिंसिपल। छोट थोड़ा मोड़ा में अगर मैं बताऊँ, मोटा मोटा डिटेल के लिए एक पूरा वीडियो है, पढ़ना। तो आप याद रखना, अगर कोई रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक, ठीक है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में जब भी आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे तो रिएक्शन जो है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाता है। क्यों होता है, मैंने वहाँ डिटेल में बताया हुआ है। दूसरी बात आ जाओ, दूसरा फैक्टर जो है वो हमारा वो है इफेक्ट ऑफ प्रेशर। प्रेशर का क्या इफेक्ट है? अभी तो हम लोग देख रहे थे Henry's लॉ में गैस को जब डिसॉल्व करवा रहे थे तो प्रेशर बढ़ाओ तो हमारा सॉल्युबिलिटी बढ़ जाता है। वहाँ इसलिए होता था क्योंकि गैस जो होता है वो उस सॉल्यूशन के बाहर भी होता है, लेकिन सॉलिड के केस में ऐसा नहीं होता है। तो सॉलिड के केस में हम लोग सिंपली बोल सकते हैं कि यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं होता है या फिर वेरी लेस और नेग्लेजिबल इफेक्ट होता है, क्योंकि लिक्विड जो है उसके अंदर ही सॉलिड है और लिक्विड को हम कॉम्प्रेस नहीं कर सकते, लिक्विड को हम कॉम्प्रेस नहीं कर सकते, इसके वजह से प्रेशर का इफेक्ट यहाँ पे नहीं के बराबर होता है। ओके, अब सपोज करो एक सिचुएशन आता है जहाँ पर ये वेपर प्रेशर का बात आ जा रहा है। वेपर प्रेशर का बात तब आता है जब हमारा सॉल्यूट जो है वो या फिर हमारा सॉल्वेंट जो है उन दोनों में से कोई एक वोलाटाइल नेचर का हो। वोलाटाइल मतलब जो इवापोरेट करे। तो पहले हम इजी वाला केस लेते हैं। मान लो एक केस लेते हैं जहाँ पर, अच्छा चलो यहाँ पे पहले लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन बोल रहा है, ये उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, पर फिर भी थोड़ा सा बता देता हूँ कि लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन में हमारा सॉल्यूट भी लिक्विड होगा और सॉल्वेंट भी लिक्विड होगा, एज ए रिजल्ट सॉल्यूशन भी लिक्विड होगा। ओके, ये बाइनरी सॉल्यूशन का केस है, हम लोग इसमें बाद में आएँगे। अब एक केस सोचो, अब एक केस सोचो। अब मैं बता रहा हूँ, एक केस ले रहा हूँ जहाँ पर मैंने मान लिया कि जो मेरा सॉल्यूट है ये नॉन वोलाटाइल है। नॉन वोलाटाइल मतलब इवापोरेट नहीं करता है। मान लो शुगर है, ये इवापोरेट नहीं करेगा। और जो मेरा सॉल्वेंट है ये वोलाटाइल है, मतलब ये इवापोरेट करेगा। फॉर एग्जाम्पल वाटर, वाटर हर टेम्परेचर पे क्या होता है, इवापोरेट करता रहता है। तो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन किसको कहते हैं हम लोग, ठीक है। जब भी किसी सॉल्यूशन को आप रखोगे इसके अंदर, मान लो ये लिक्विड है, वाटर था, और इसमें मैंने क्या किया, कुछ शुगर डिज़ोल्व करवा दिया, तो शुगर यहाँ पर हमारा डिज़ोल्व हो जाएगा। और इसको अगर आप हम ढक दो अच्छे तरीके से तो क्या होगा, इसके अंदर से जो वेपर बाहर निकल रहा था वो इसके ऊपर ही रह जाएगा। और कोई भी गैस जब किसी अपने सरफेस से बाहर आता है ना और उसके ऊपर रहता है, तो वो अपने सरफेस पे एक प्रेशर अप्लाई करता है। तो वेपर का अपने सरफेस के ऊपर जो प्रेशर होता है इसे ही हम वेपर प्रेशर कहते हैं। सिंपल सा बात, जितना ज़्यादा वेपर उतना ज़्यादा वेपर प्रेशर। तो वही चीज़ देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, at constant temperature the pressure of the vapour on the surface of the solution is called vapour pressure. ठीक है, और ये हमेशा कांस्टेंट होता है उस सरफेस के ऊपर, उस पर्टिकुलर टेम्परेचर। टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वेपर ज़्यादा प्रोड्यूस होगा, वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा। तो वेपर प्रेशर जो होता है ना, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के साथ।
Is it clear? अब जो मैं केस ले रहा था non volatile solute and volatile solvent का, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है कि explain why, explain why, explain why the vapour pressure of solution decreases when a non-volatile solute dissolved into it. किसी भी लिक्विड का वेपर प्रेशर जो है वो कम हो जाता है जब उसमें हम एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को डाल देते हैं। नॉन वोलेटाइल मतलब जो खुद ब खुद इवापोरेट होकर बाहर नहीं आ सकता, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है ये हम लोग देखेंगे। तो देखो ये पहला एग्जाम्पल है प्योर सॉल्वेंट, मान लो ये वाटर है, तो इसके सरफेस पे जितना सारा मॉलिक्यूल होगा सब वाटर का मॉलिक्यूल होगा, है ना। तो ये जो मॉलिक्यूल्स हैं ये सारे वाटर मॉलिक्यूल हैं, और वाटर मॉलिक्यूल अपने आप क्या होता है, इवापोरेट होता है। तो पूरा सरफेस इवापोरेट होके ऊपर जा रहा है, पूरे सरफेस से इवापोरेशन हो रहा है। एज ए रिजल्ट यहाँ वेपर जो हो रहा है ज़्यादा हो रहा है, तो मोर वेपर। दूसरे केस में ये सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन में सरफेस पे सॉल्वेंट का पार्टिकल भी है और सॉल्यूट का पार्टिकल भी है। यहाँ देखो पर्पल कलर का जो है ना, पर्पल कलर का जो पार्ट यहाँ पे है वो हमारा सॉल्यूट का पार्टिकल है। अब सॉल्यूट खुद ब खुद वोलेटाइल तो होगा नहीं, तो कुछ हमारा, मैं इसको मार्क कर दे रहा हूँ, चलो ये सब मैं ले ले रहा हूँ, ये सारे जो हैं ये सॉल्वेंट के पार्टिकल हैं, चलो जिसको मैंने मार्क किया। तो ये सॉल्वेंट वाले ही जो हैं यही सरफेस से ऊपर जा पा रहे हैं, सॉल्यूट तो मेरा नॉन वोलेटाइल है, ये तो बाहर नहीं जा सकता। एज ए रिजल्ट यहाँ पे लेस वेपर होगा। अगर लेस वेपर होगा तो यहाँ का वेपर प्रेशर जो है वो भी कम होगा, तो मैं पी सॉल्यूशन जो है ये कम होगा और पी सॉल्वेंट जो है ये ज़्यादा होगा। तो यहाँ से प्रूव हो जा रहा है vapour pressure of solvent is greater than vapour pressure of solution when your solute is not volatile, or we can say if it is less volatile. अगर कम वोलेटाइल होगा तो भी यही कंडीशन।
ओके, सो इस लेक्चर को और लंबा नहीं करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे Raoult's law for non volatile solute के केस में and Raoult's law for binary solution के केस में, and then limitations of Raoult's law पढ़ेंगे। ठीक है, आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है, देन योर ग्राफ कैसे बनता है इसका, ठीक है ना, ये सब कुछ हम लोग नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। Okay, so till then thank you.